दोस्तों ऐसे तो बहुत सारी कंपनियां हैं जो आपको आधार सेवा केंद्र प्रोवाइड करवाती है, लेकिन आधार सेवा केंद्र लेने के लिए सबसे पहले आपको आधार सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके पास आधार सर्टिफिकेट नहीं होगा तो कोई भी कंपनी आपको आधार सेवा केंद्र जो है वो नहीं दे पाएगी। आधार सेवा केंद्र आप ना बैंक से ले सकते हैं ना किसी कंपनी से ले सकते हैं। जैसे कि प्राइवेट कंपनी से भी अगर आप आधार सेवा केंद्र लेंगे तो भी आपको यहाँ पे आधार की सुपरवाइजर की सर्टिफिकेट चाहिए, जिसमें आप नया आधार कार्ड बना सकते हैं, आधार कार्ड अपडेट कर सकते हैं, आधार कार्ड में नाम, date of birth, address, mobile number ये सब कुछ अपडेट कर सकते हैं। छोटे बच्चे का आधार कार्ड बना सकते हैं, बड़े किसी का भी आधार कार्ड बना सकते हैं। तो यहाँ पे आधार सेंटर लेने के लिए सबसे पहले आपको आधार सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है। अगर आपके पास आधार सर्टिफिकेट होगा तो कोई भी कंपनी आपको आधार सेवा केंद्र प्रोवाइड करवा देगी, या किसी भी बैंक से अगर आप आधार सेवा केंद्र लेना चाहते हैं, जैसे कि CSC ID अगर आपके पास है, जैसे कि हमारे पास CSC ID है, यहाँ पे हम सर्च वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे यूसीएल। जैसे ही सर्च करेंगे यूसीएल तो देख सकते हैं कि यहाँ पे यूसीएल में दो ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे आधार डेमोग्राफी अपडेट, मतलब नाम, date of birth, address, mobile number जो डे, डेमोग्राफी अपडेट में आता है वो हमारे पास आ चुका है। यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो सबसे पहले हमसे मांगता है कि आप यहाँ पे क्लाइंट ऑपरेटर आईडी दीजिए, मतलब सीओआई, ठीक है, मतलब क्लाइंट ऑपरेटर आईडी। अगर आपके पास क्लाइंट ऑपरेटर आईडी है तभी जाके आप आधार कार्ड में अपडेट कर सकते हैं। तो इससे पहले आपके पास क्या चाहिए, तो एक आधार सर्टिफिकेट चाहिए, जैसे कि सीएससी वाले भी ले सकते हैं, रजिस्टर्ड जनरल इंडिया वाले ले सकते हैं, यूनियन बैंक में अगर आपका मतलब ये है, ठीक है, यूनियन बैंक से अगर आप सरकारी बैंक में किसी में आधार सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं तो उसके लिए भी, लेकिन यहाँ पे प्राइवेट कोई कंपनी से भी, जैसे कि मार्केट में भी कहीं खोलना है तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे कंपनी से लेने के लिए भी आधार सेवा केंद्र चाहिए और उसके लिए आपके पास सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है। तो सर्टिफिकेट मिलने के बाद ही आप आधार सेवा केंद्र खोल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको सर्टिफिकेट कैसे लेना है और सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करने के लिए आप अपने मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हैं और सर्टिफिकेट मिलने के बाद आप पास आउट कैसे करेंगे इसके लिए भी आपको बताएंगे। आपको जैसे कि मान के चलिए कि आपका एग्जाम जो होता है उसमें भी पास करने के लिए आपको क्वेश्चन यहीं पे मिल जाता है। तो चलिए सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको लिखना है double A D H A R Aadhaar, यहाँ पे लिखना है Aadhar certificate C A R. यहाँ पे जैसे ही आधार सर्टिफिकेट आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि फर्स्ट में ही आपको यहाँ पे आ गया आधार सर्टिफिकेट डिटेल्स और उसके बाद यहाँ पे लिस्ट ऑफ एक्सेप्ट डॉक्यूमेंट, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद यहाँ पे देख रहा है कि यहाँ पे N S E I T exam dot com, ठीक है, यहाँ पे आपको कैंडिडेट सर्टिफिकेट पे क्लिक कर देना है। जब यहाँ पे कैंडिडेट सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दे रहा है कि welcome to आधार, और यहाँ पे अगर आपने पहले से कोई सर्टिफिकेट लिया है तो यहीं से सर्टिफिकेट आपका चेक भी हो जाता है। जैसे कि सर्टिफिकेट का जो नंबर होगा यहीं पे क्लिक करेंगे तो आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा, आपका नाम आ जाएगा, आपका आधार नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो आपने अभी तक सर्टिफिकेट नहीं लिया है, आपने पास आउट नहीं किया है, तो आपको डायरेक्ट होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूजर आईडी और पासवर्ड आपसे मांगा जाता है। तो आपको क्या करना है कि आपको एक क्रिएट ये अकाउंट कर लेना है। तो इससे पहले आपको देखना है कि सर्टिफिकेट होता कैसा है, ठीक है। तो आधार सर्टिफिकेट जो होता है यहाँ पे देख सकते हैं कि सिंपल सर्टिफिकेट यहाँ पे बताया भी गया है कि सर्टिफिकेट जो होता है वो इस प्रकार का होता है, जहाँ पे आपको एनएसई का, एनएसआईटी का यहाँ पे आपका रहेगा। उसके बाद आपका यहाँ पे एक फोटो रहेगा, ठीक है, फोटो रहेगा। उसके बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट सर्टिफाइड लिखा रहेगा। उसके बाद आपका नाम रहेगा, योर नेम, तो आपका नाम रहेगा, आपका लेबल रहेगा कि आपने मतलब ऑपरेटर सर्टिफिकेट लिया है या मतलब आपने सुपरवाइजर सर्टिफिकेट लिया है। सुपरवाइजर सर्टिफिकेट में आप यहाँ पे नया आधार कार्ड भी बना सकते हैं और आधार कार्ड में अपडेट भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऑपरेटर सर्टिफिकेट मिलेगा तो सिर्फ आप उसमें अपडेट का काम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट नंबर मिल जाता है, जो आपका सर्टिफिकेट का नंबर है, जो यहाँ पे सर्च करने का ऑप्शन था। उसके बाद जो आपने क्वालिफिकेशन जब भरा होगा, जैसे कि अभी हम फॉर्म भरेंगे तो उसमें जो क्वालिफिकेशन हम देंगे वही यहाँ पे होगा। उसके बाद यहाँ पे सेकेंड लैंग्वेज, आपने जो लैंग्वेज सेलेक्ट किया होगा वो लैंग्वेज रहेगा। तो चलिए अब दोस्तों अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो हम यहाँ पे होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रिएट न्यू यूजर, यहाँ पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे न्यू यूजर साइन अप, ठीक है, मतलब आप यहाँ पे अगर न्यू यूजर है तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि अपलोड एक्सएमएल फाइल, मतलब आपको अपना आधार का एक्सएमएल फाइल यहाँ पे आपको अपलोड करना है। आपको क्या करना है कि गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे आप लिख देंगे double A D H A R, ठीक है, आधार, यहाँ पे आप double A D H A R यहाँ पे लिखेंगे आधार कार्ड, यहाँ पे एक्सएमएल, ठीक है, एक्स एम एल, ठीक है, XML file F I L E. यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पे दे रहा है कि how to generate offline Aadhaar XML, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि अबाउट आधार पेपरलेस, मतलब बिना पेपर के एक्सएमएल फाइल यहाँ पे डाउनलोड कैसे करेंगे तो उसका पूरा प्रोसेस यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हैं, डाउनलोड करने का प्रोसेस यहाँ पे भी आपको दिया गया है। What is XML file, इसके बारे में बताया गया है कि एक्सएमएल फाइल होता क्या है। उसके बाद यहाँ पे जो आप शेयर कोड, वहां पे एक्सएमएल फाइल जब डाउन डाउनलोड करेंगे ना तो वहां पे एक शेयर कोड आपसे मांगेगा कि इसको खोलने के लिए आप अपना शेयर कोड दीजिए। जैसे कि आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड करते हैं तो वहां पे भी आपसे शेयर कोड, आपसे मतलब जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो सब आपका यहाँ पे होता है, तो वही आपका एक्सएमएल फाइल में भी वैसा ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि जैसे ही आप यहाँ पे देंगे उसके बाद यहाँ पे आपको एक से मतलब आगे बढ़ने का ऑप्शन आता है। चलिए अप्लाई करने का जो प्रोसेस है यहाँ पे देख सकते हैं how to apply.
यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश में भी आपको दिया गया है। तो यहाँ पे click here to view apply Hindi, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया गया है कि आवेदन कैसे करें, ऑनलाइन प्रक्रिया, ठीक है। अभ्यर्थी का मोबाइल नंबर उसके आधार कार्ड से जुड़ा होना चाहिए। अगर आपका आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है तो आप यहाँ पे आधार का यहाँ पे एग्जाम दे सकते हैं, आधार सर्टिफिकेट ले सकते हैं, आधार सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा एग्जाम का जो था, ठीक है, ये आप यहाँ पे अप्लाई कर लेंगे। अप्लाई करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि यहाँ पे पूरा ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे जैसे ही अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे एक प्रोसेस आता है सेंटर डिटेल्स का, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे सेंटर सर्च का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आप सबसे पहले अपना स्टेट सर्च करेंगे, तो जो भी आपका स्टेट है वो स्टेट आप सर्च करेंगे। उसके बाद आपसे सिटी मांग रहा है तो सिटी पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका सिटी है वो सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद सिटी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब दोस्तों क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि आपका जो स्टेट है वो दे देगा, सेंटर कोड दे देगा, सिटी आपका जो है जो आपने सेलेक्ट किया है वो दे देगा। उसके बाद यहाँ पे सेंटर नेम भी दे देगा कि जहाँ पे आप एग्जाम देने जाएंगे उसका पूरा एड्रेस भी यहाँ पे रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से आप अप्लाई करके एग्जाम देके आधार सर्टिफिकेट ले सकते हैं। उसके बाद आपको करना क्या है कि जब आपको आधार सर्टिफिकेट यहाँ पे मिल जाता है तो आपको क्या करना है कि गूगल पे चले जाना है। गूगल पे जाएंगे तो यहाँ पे सर्च करके यहाँ पे आपको सर्च करना है आधार डेस्क बोर्ड। यहाँ पे देख सकते हैं आधार डेस्क बोर्ड। तो जैसे ही आधार डेस्क बोर्ड सर्च करेंगे तो यहाँ पे आधार डेस्क बोर्ड यूआईडी का ऑप्शन आया, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जब दोस्तों क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका थोड़ा देर वेट करता है और उसके बाद आपका यहाँ पे अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे आ जाता है कि कैसे आप अप्लाई करेंगे। और आधार का मतलब जो आधार सेंटर खोलना है तो आधार सेंटर खोलने के लिए सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों देखेंगे बहुत सारी कंपनी जो है वो आधार सेवा केंद्र प्रोवाइड करवाती है। देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दिया गया है आधार सेवा केंद्र की, देख सकते हैं कि Aadhaar generation progress in agency, मतलब जो एजेंसी है आधार की वो आपको आधार सेवा केंद्र प्रोवाइड करवाती है। यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारी ऐसे मतलब जैसे कि बैंक हो गया, ठीक है, उसके बाद मतलब आपका ब्लॉक हो गया, सरकारी यहाँ पे सेंटर हो गया, वहां पे भी देख सकते हैं कि Aadhaar generation progress in registered, मतलब ये रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो यहाँ से भी आधार सेवा केंद्र ले सकते हैं, या अगर आपके पास CSC ID है तो यहाँ से भी आधार सेवा केंद्र के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास CSC ID है तो आधार सेवा सेंटर अगर हमें लेना होगा तो सबसे पहले हमारे पास IIBF का सर्टिफिकेट चाहिए और उसके बाद हमारे पास बैंकिंग की आईडी चाहिए। जैसे कि बैंकिंग की आईडी अगर हम ले लेंगे तभी यहाँ पे हम आधार सेंटर खोलने के लिए हम एलिजिबल हो जाएंगे और आधार सेंटर के लिए यहाँ पे अप्लाई करेंगे। इसके लिए आप डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से बात करेंगे, वही आपको आधार सेवा केंद्र जो है वो प्रोवाइड करवाते हैं। अगर आपके पास बैंकिंग की आईडी हो गई तो आप यहाँ पे आधार सेवा केंद्र ले सकते हैं। तो आधार सेंटर लेने के लिए सबसे पहले आपको सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है, तो आपके पास अगर सर्टिफिकेट होगा तभी आप आधार सेंटर खोल सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे आधार सर्टिफिकेट के लिए डायरेक्ट हम यहाँ पे सर्च करेंगे आधार सर्टिफिकेट, तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको N S E I T exam, यहीं पे आपको आधार सेंटर की सर्टिफिकेट मिलती है। दूसरा कहीं से भी आपको आधार सेंटर सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। आधार सेंटर सर्टिफिकेट सिर्फ आपको एन एस ई I T के तरफ से ही मिलता है और कहीं से आपको आधार सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। तो अप्लाई करने का जो प्रोसेस है बहुत आसान है। अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ से आपको एग्जाम देके आधार सर्टिफिकेट मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों में से बहुत सारे हमारे भाई ये क्वेश्चन करते हैं कि हमें आधार का क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ चाहिए। आप गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे आधार क्वेश्चन आंसर पीडीएफ, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ मिल जाएगी, जिसमें से आपको डाउनलोड करेंगे। 500 क्वेश्चन आता है, आप यहाँ पे पढ़ लेंगे। 110 नंबर का एग्जाम होता है, आप आराम से 60 नंबर, 55 से 60 नंबर लाएंगे, आप पास आउट हो जाएंगे और आप यहाँ पे सर्टिफिकेट प्रोवाइड हो जाती है। लगभग लोग यहाँ पे पास हो ही जाते हैं। तो कैसी लगी video comment में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।